हेलो दोस्तों, आइए आज हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना DBMS का MCQ MARATHON। इसके पहले भी हम लोगों ने काफ़ी सारा मैराथन वीडियोस को कवर किया है। मैराथन मीन्स यहाँ पर सेट ऑफ MCQ questions होंगे जो कि आप NIC का प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर कोई भी ऐसा एग्ज़ाम, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम या फिर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप इस सेट ऑफ क्वेश्चन से प्रैक्टिस कर सकते हो। हायर लेवल एग्ज़ाम के लिए भी ये काफ़ी यूज़फुल मैराथन वीडियोस है। लाइक आप बार्क, इसरो, gate, NIC किसी भी एग्ज़ाम का कर रहे हो प्रिपरेशन तो आप ये सब मैराथन वीडियो से प्रैक्टिस कर सकते हो। स्पेशली जो भी मेरे NIC के स्टूडेंट्स हैं, दे ऑलरेडी नोज कि सिलेबस जो है फुल्ली NIC स्ट्रक्चर्ड, जैसे वेब टेक्नोलॉजी का है उसको कवर किया गया है। MCQ MARATHON में भी उनका सिलेबस कवर किया जा रहा है। तो स्टे ट्यून्ड, आप uh, बने रहिए। हम आपको एक रेगुलर इंटरवल पे वीडियोस वगैरह uh, मिलते रहेगा। uh, कुछ स्टूडेंट का कहना है कि थोड़ा सा लेट होता है, लाइक दो तीन दिन का गैप हो जाता है बीच बीच में, कभी ऐसा चांस होता है तो एक्चुअली ऑफिस वर्क और इन सब चीज़ों में थोड़े बिज़ी होने के कारण दो तीन दिन का बीच में गैप हो गया होगा, अगर वर्कलोड या फिर कुछ ऐसा रहा हो तो मैं ट्राई करती हूँ कि जब भी टाइम निकले तो आप लोगों के लिए वीडियोस मैं बना करके डाला करूँ, ताकि आप भी रेगुलर बेसिस पर बिना डिले के आपको वीडियो मिलता रहे। लाइक कभी मैक्सिमम वीडियोस में रात के मतलब दस ग्यारह बारह ऐसा मैं रिकॉर्ड कर पाती हूँ, इसलिए अगर किसी को मैक्सिमम ज़्यादा क्वेरी हो तो आप लोग मैसेज कर सकते हो, या मेरा मेल आईडी दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, आप मेल आईडी पे मेल कर सकते हो। आप चैनल के मेल आईडी डिस्क्रिप्शन पे जाओगे तो वहाँ मेल आईडी दिया है, आप वहाँ से मुझे मेल कर सकते हो स्पेसिफिक अगर कोई प्रॉब्लम हो तो, और कुछ अर्जेंट वीडियो चाहिए हो तो, क्योंकि अभी एक रेगुलर एक क्वेश्चन आ रहा था कि एग्ज़ाम कब होगा, एग्ज़ाम कब होगा पे मैंने काफ़ी सारे वीडियोस आपको बना करके दिए हैं। एक्चुअली अभी कोई अपडेट नहीं है इंटरनल, तो उस क्वेश्चन का मैं भी कोई जवाब नहीं दे पाऊँगी। बस इतना ही बोल पाऊँगी कि अभी नेक्स्ट पंद्रह बीस पच्चीस या एक महीने के अंदर कोई ऐसा इन्फॉर्मेशन नहीं है। मतलब मैं हमेशा कांटेक्ट में रहती हूँ कि अगर कुछ ऐसा इन्फॉर्मेशन मिले तो आप लोग को सबले, सबसे पहले देने का ट्राई करूँ, लेकिन अभी ऐसा कुछ भी इन्फॉर्मेशन नहीं है। फिर कुछ बच्चों का क्वेरी था कि एडमिट कार्ड को कैसे डाउनलोड करेंगे, तो पहले तो मुझे लगा एडमिट कार्ड रिलीज़ हो गया क्या, मतलब लोग इतना ज़्यादा क्वेश्चन कर रहे हैं, तो एडमिट कार्ड तो रिलीज़ नहीं हुआ है अभी। और उसके लिए मैंने एक शॉर्ट सा वीडियो बनाया है क्योंकि मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं था बनाने का उस टाइम पे, तो मैंने सोचा कि बस दो तीन मिनट का वीडियो बना के आपको क्लियर कर दिया जाए। अभी एक वीडियो आपको मिलेगा, टाइम मिलते ही मैं एक वीडियो और बनाऊंगी जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि प्रॉपर स्क्रीन शेयर करके मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप जाओगे और डाउनलोड करोगे। अभी एक चीज़ और है, एक फ़ीचर और है जो मुझे एक वीडियो में आपको बताना है, वो है कि आप लोग चैट जीपीटी को कैसे यूज़ करोगे। लाइक मैं मैक्सिमम जैसे कोडिंग करती हूँ या फिर कुछ भी ऐसा कुछ काम रहता है मेरा प्रोजेक्ट रिलेटेड, तो मतलब लाइक आप बिल्कुल प्रोजेक्ट का चीज़ तो नहीं कॉपी कर सकते हो अगर आप वर्किंग हो तो, थोड़ा सा उसका सिक्योरिटी आपको देखना होता है ऑफिस वगैरह का, बट लाइक नॉर्मल क्वेश्चंस आपके पास है तो आप चैट जीपीटी से कैसे क्वेश्चन करोगे, चैट जीपीटी आपको कैसे रिवर्ट करता है वो मैं बताऊंगी। ये बहुत यूज़फुल टूल है डियर स्टूडेंट्स। लाइक आप कुछ भी कर रहे हो, जैसे आपको कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम का नहीं आता है तो आप डायरेक्टली जैसे आप मेरे से पूछोगे ना, लाइक मैम बताओ कि ये कैसे होगा, सेम वैसा ही आपको टाइप करके एक बार चैट जीपीटी में आप ट्राई करो। हाँ, आपको बिल्कुल बहुत अच्छा से एक्सप्लेन करके बताएगा। जिस जो यूज़ कर रहे हैं वो मेरी बात को ईज़िली समझ पा रहे होंगे कि मैम क्या बोलना चाह रही हैं, लेकिन फिर भी मैं वो वीडियो इसलिए बनाऊंगी क्योंकि मैं चाहती हूँ कि आप उसका यूजेस लाइव देखो कि मैं किस किस पर्पज़ के लिए उसको यूज़ कर कर ले रही हूँ। तो उससे क्या होगा ना, आपको बहुत मतलब एक तरीके से ना आपके पास एक रोबोट है जिसको आप नहीं होता है कि मुझे ये करके दो वो करके दो, तो वो करके देगा आपसे, वो एक तरीके से बात भी करेगा। It's not like a Google की उसके पास कुछ पेजेस हैं और वो आपको निकाल के दे देगा, वो आपको at the time real time question solve करके देता है। ये इसमें अच्छी बात है। तो आपको वो यूज़ करना सिखाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आफ्टर लाइक अब भी तो आपको बहुत काम आएगा स्टडी में, असाइनमेंट में और किसी भी प्रिपरेशन में। प्लस आप जब प्रोजेक्ट वगैरह में जाते हो, आपकी जॉब लग जाती है, उस समय भी आपके पास बहुत ऐसे क्वेरीज होंगे जिसको वो सॉल्व करेगा। अभी DBMS के MCQ MARATHON में हम लोग काफ़ी सारा डिस्कशन कर लिए ऑलरेडी, जो शायद आपको नेक्स्ट वीडियो में समझ में आएगा कि मैं इसमें क्यों इंट्रोड्यूस कर रही हूँ। और आप लोग थोड़ा बने रहिए वीडियो के साथ, एक एक वीडियो ट्राई करिए कि एनआईसी का जो भी वीडियो डाला गया है उसको कवर करिए। और जो लोग भी एनआईसी का प्रिपरेशन कर रहे हैं ना या कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड है, प्लीज़ उनको बोलिए कि चैनल को एक बार विजिट करें, सब्सक्राइब करें। मुझे भी हेल्पफुल होगा, मोटिवेशन होगा कि हाँ लोग लोग विजिट कर रहे हैं। मतलब आ, आ, मैं चाहती हूँ ना कि मैं अपना सारा मेहनत ना वीडियोज़ पे दूँ।
ना कि मतलब I can't do marketing and all too much. मुझे मतलब I want to deliver only the quality products, like आपको क्वालिटी वीडियोस मिले और लोग खुद आए, मैं ऐसा चाहती हूँ। बट मेरे पास टाइम नहीं है या फिर मुझे वो ठीक भी नहीं लगता कि मैं जाऊँ और चीज़ों को सॉल्व करूँ। I think अगर आप लोग को चीज़ें समझ में आती है, मेरी अच्छी लगती है, आपको लगता है कि मेरा एक दो वीडियो या कुछ भी इंफॉर्मेशन किसी को हेल्पफुल हो सकता है, प्लीज़ आप लोग ये मेरे लिए करो। मेरे को बस इतना ही फेवर चाहिए। बात बाकी आप जो भी बोलते हो कि पढ़ना है, पढ़ाना है, समझना है, मैं हमेशा हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। छोड़िए, नेक्स्ट आते हैं हम लोग अपना DBMS के लेक्चर में, MCQ MARATHON में। आइए, ये सब जो क्वेश्चंस है ना, बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपके एक क्वेश्चन में काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपको छुपे हुए मिलेंगे। अगर आप एक क्वेश्चन को, कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेनेशन के साथ अच्छे से समझते हो ना, तो आपको क्या होगा कि आप काफ़ी सारे क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। और आ, अगर आप न्यू हो चैनल पे तो मैं आपको बता दूँ कि MCQ MARATHON का रूल ये है कि जैसे क्वेश्चन को पढ़िए, उसके चारों ऑप्शन को पढ़िए, वीडियो को पॉज कीजिए, पहले खुद से सॉल्व कीजिए, अगर सही करते हैं तो प्लस वन, अदरवाइज ज़ीरो या माइनस वन आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। उसके बाद एक्सप्लेनेशन में जाकर आप चेक करिए कि आप क्यों गलत थे और क्या, मतलब आप ऑनलाइन लाइव टेस्ट ऐसा कुछ अपने आप को कर रहे हो, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, which of the following is not a property of a relation in a relational database. Relational database का ये कौन सा प्रॉपर्टी नहीं है? No duplicate rows, attribute names, attribute values, unordered. Unordered data नहीं होना चाहिए, डुप्लीकेट रोज नहीं होने चाहिए, एट्रीब्यूट नेम, एट्रीब्यूट वैल्यूज, ये सब कौन सा ऐसा है जो एक प्रॉपर्टी नहीं है रिलेशनल डेटाबेस का। तो एज we know database में क्या करते हैं हम लोग, टेबल सेव करने का काम करते हैं। जिन्होंने पढ़ा होगा वो बहुत बेसिक क्वेश्चन है, आप बता सकते हो। उसके बाद हम लोग एक्सप्लेनेशन देखते हैं, सही करोगे तो प्लस वन अपने आप को ले लेना, पॉज कर लो, फिर और एक्सप्लेनेशन देखते हैं। Unordered. A relation in a relational database is an order, unordered collection of tuples, rows, and this property is not a requirement of a relation. A relation is definitely by having no duplicate rows, having attribute names and containing atomic values. मतलब आपका मेन जो प्रॉपर्टी है ना वो क्या है, डुप्लीकेट रोज नहीं होने चाहिए, एट्रीब्यूट नेम होने ही चाहिए, एट्रीब्यूट वैल्यू भी होनी चाहिए, एटॉमिक वैल्यूज होने चाहिए, राइट। और लेकिन जो ये unordered collection of the tuples है, ये कोई प्रॉपर्टी नहीं है इसकी, राइट। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं। तो इसमें आप एक ये तीन चीज भी आपको क्लियर हुआ कि क्या मैंडेटरी थिंग्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a relational database the primary key is use for. हम लोग जानते हैं कि हम लोग की को यूज करते हैं, तो प्राइमरी की का यूज क्यों करते हैं हम लोग, ये क्वेश्चन है।
Ordering the records in the table, मतलब टेबल में रिकॉर्ड को ऑर्डर करने के लिए, establish a relationship between the table, tables के बीच का रिलेशनशिप मेंटेन करने के लिए, ensure data integrity and uniquely identifying rows, providing security to the database. बहुत इजी क्वेश्चन है, पक्का आप लोग कर लिए होंगे, मैं डैम श्योर हूँ इस चीज़ के लिए। आइए इसका एक्सप्लेनेशन एक्सप्लेनेशन देखते हैं। Ensuring data integrity and uniquely identifying rows. As we know कि प्राइमरी की का यूज़ क्यों करते हैं। अगर एक टेबल है, मान लीजिए कि स्टूडेंट टेबल है, इसमें रोल नंबर है, नेम है और स्टूडेंट का डेटा है, तो हमको किसी स्कूल में है ये डेटा डेटाबेस, अगर किसी टीचर को देखना है कि राम ने कितना लाया है, तो राम नाम का कई स्टूडेंट हो सकता है, लेकिन रोल नंबर क्या होगा, यूनिक होगा। तो यहाँ पर यूनिक यूनिकनेस किसी किसी कॉलम को यूनिक बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, प्राइमरी की का यूज़ करते हैं। The primary keys and relation database ensure the each row in the table is unique and serves as an identifier for the row. Okay, इसमें क्या होता है, डुप्लीकेट नल, मतलब इसमें तो आप नल वैल्यूज प्राइमरी की में हो ही नहीं सकता है, मतलब ज़रूरी है कि होगा ही होगा उसमें वैल्यू, और उसके बाद डुप्लीकेट भी नहीं हो सकता है। Question number third, what is the purpose of the SQL join operation in a relational database? SQL join काफ़ी सारे टाइप के जॉइंस होते हैं, outer join, inner join, natural join. तो ये पूछ रहा है कि ज्वाइन ऑपरेशन का काम क्या है डेटाबेस में। To insert new rows in a table, नाम से भी थोड़ा सा गेस करो यार अगर आप नहीं पढ़े हो तो, उससे आप ऑप्शंस में जाओ। To delete rows from the table, to update existing rows in the table, to combine rows from two or more tables based on the related column. Join मतलब क्या होगा, जोड़ना, राइट right? पहले मैं हिंट दी हूँ, आप क्वेश्चन करो। आई मतलब आप श्योर हूँ मैं कि आप कर लिए होगे। आइए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। टू कंबाइन वाला ऑप्शन सही है, डी वाला क्यों सही है? आपका एक टेबल है, दो टेबल है, ज्वाइन का काम क्या होगा, दोनों का जोड़ने का। लेकिन क्या है ना कि आप ज्वाइन ऑपरेशन से कैसे डिलीट इंसर्ट कर सकते हो, नाम पे भी सूट नहीं करता। फिर क्या है ना कि इसमें जैसे दोनों कॉलम को आप क्या कर रहे हो, ज्वाइन कर रहे हो, बट ज्वाइन करने का ना कुछ कंडीशंस होता है, उस कंडीशन बेट पे बेस पे होता है, उसके लिए आपको ज्वाइन पूरा पढ़ना पड़ेगा। अगर किसी स्टूडेंट को कंफ्यूजन होना, आई थॉट क्लियर होगा, लेकिन फिर भी अगर कुछ कंफ्यूजन हो तो आप मेरे को कमेंट करना, मैं एक स्मॉल वीडियो बना दूंगी ज्वाइन ऑपरेटर पे, क्योंकि थोड़ा इंपॉर्टेंट है ज्वाइन ऑपरेशन पर। लाइक हम लोग प्रोजेक्ट में डायरेक्टली ज्वाइन का भी यूज़ करते हैं। तो ज्वाइन ऑपरेशन में क्या क्या होता है ना, वो लाइक लेफ्ट में क्या होता है, राइट में क्या होता है, एक एग्जांपल, शॉर्ट एग्जांपल से समझाने का ट्राई करूंगी। नेक्स्ट है आपका question, in a relational database the concept of foreign keys refers to. Foreign key का क्या मतलब है, मतलब डेटाबेस में अभी हमने देखा प्राइमरी की का पर्पस, यहाँ पे पूछ रहे हैं फॉरेन की का क्यों यूज़ करते हैं।
आइए एक बार हम लोग ऑप्शंस देखते हैं। A key use for sorting the records in the table, a key use to uniquely identify rows in the table. तो ये तो नहीं हो सकता भाई, क्यों? क्योंकि हमने तो ये डेफिनेशन सेम प्राइमरी की का भी लास्ट लास्ट का क्वेश्चन पहले हमने देखा। नेक्स्ट क्या है? A key that establish a relation between the tables by referencing the primary key to another table, a key that automatically generate for the each new row. कोई फॉरेन की का कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा वो ऑलरेडी इसका आंसर दे चुका होगा, जिन्होंने नहीं दिया है आइए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। इसका ऑप्शन सी होगा। क्यों होगा? देखिए फॉरेन की क्या होता है ना कि जैसे मान लीजिए दो टेबल है, ठीक है, इस टेबल का रोल नंबर जो था ना वो हमारा प्राइमरी की था। अगर हम इस प्राइमरी की को इसमें यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, तो वो एज अ फॉरेन की यहाँ पे काम करेगा। आइए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। फॉरेन की इज अ कॉलम और सेट ऑफ कॉलम्स। प्राइमरी की एक ही हो सकता है टेबल में, लेकिन फॉरेन की एक से ज़्यादा हो सकता है। दैट इज यूज टू, मतलब एक से ज़्यादा तब होगा जब आप किसी, मान लो ए टेबल है और यहाँ मान लो बी टेबल और मान लो यहाँ पर सी टेबल है, इसका भी प्राइमरी की इसमें जा रहा है और इसका भी प्राइमरी की का रेफरेंस ये ले रहा है, तो इसमें दो फॉरेन की हो गए। It, it references the primary key of another table and creates a relationship between them, enforcing referential integrity. इसमें क्या होता है, रेफरेंस लेता है, ये ये रेफरेंस देता है, ये रेफरेंस लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which normal form ensures that there are no partial dependency in the relation. जब आप पढ़ोगे ना नॉर्मलाइजेशन का कॉन्सेप्ट, ये नॉर्मलाइजेशन चैप्टर का है, जब आप नॉर्मलाइजेशन से पढ़ोगे तो आप one N F, two N F, three N F, B C N F ये सब पढ़ोगे तो ये पूछ रहा है कि कौन से ऐसे नॉर्मल फॉर्म में है जो पार्शियल डिपेंडेंसी वाला प्रॉब्लम को ख़त्म कर देता है। उसके बाद पार्शियल डिपेंडेंसी, अगर पार्शियल डिपेंडेंसी है तो वो उस फॉर्म में होगा ही नहीं। ये कौन सा नॉर्मल फॉर्म है? तो अगर आपने नॉर्मलाइजेशन पढ़ा होगा तो आई थिंक ये दस मिनट, मतलब अगर आप बुक खोलोगे तो normalization is a big chapter, but अगर आप स्मॉल कॉन्सेप्ट्स और ट्रिक्स में समझना चाहते हैं तो uh, आप याद करने के लिए फाइव टू टेन मिनट्स काफ़ी है नॉर्मलाइजेशन का। एक पेज काफ़ी है जब आप शॉर्टकट बना करके उसका लिख ले लिख लेंगे नॉर्मलाइजेशन का। किसी को भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा। नॉर्मलाइजेशन का मतलब फाइव टू टेन मिनट्स का मैं वीडियो बनाऊंगी और उसमें आपको नॉर्मलाइजेशन का मेन जो कॉन्सेप्ट है वो बता दूंगी कि वन एन एफ में बेसिक क्या होता है, टू एन एफ में क्या नहीं होता है, थ्री एन एफ में क्या एक्सेप्ट नहीं करता और बी सी एन एफ में क्या एक्सेप्ट नहीं करता है। ठीक है, तो इसका एक्सप्लेनेशन आइए देखते हैं। Three N F, the third normal form ensures that a relation is a second normal form. पहले तो थर्ड नॉर्मल फॉर्म जो है वो टू एन एफ में होना चाहिए and has no partial dependency, meaning that the non key attributes are not functionally dependent on only a portion of the primary key.
ठीक है, आइए next question, which SQL clause is used to retrieve only unique values from a select query result? कौन सा क्लॉज इसमें से है जो कि रिट्राइव करता है सिर्फ यूनिक वैल्यूज फ्रॉम द, मतलब सेलेक्ट क्वेरी में हम लोग क्या लगाएँगे तो सिर्फ आपका क्या है कि यूनिक वैल्यूज को फेच करेगा। Distinct, unique, group by and having. आइए distinct, The distinct keyword is used in a select query to eliminate duplicate rows and retrieve only unique values from the specific column. मान लीजिए यहाँ पर हमारा एक कॉलम है, इसमें से अगर आपको फेच करना है क्या, डिस्टिंक्ट आपको रोज करना है सेम कॉलम से, तो क्या करेंगे आप डिस्टिंक्ट लगा देंगे तो वहाँ पर क्या करेगा कि किसी कॉलम से आपको यूनिक ही यूनिक ही डेटा निकाल के देगा, राइट। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which SQL commands is used to remove a table from a database? I hope आप लोग को मज़ा आ रहा होगा पढ़ने में और काफ़ी सारे मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सॉल्व किया जा रहा है और मुझे मज़ा आ रहा है पढ़ाने में। मतलब मुझे लग रहा है मतलब ये डेटाबेस एक्चुअली मेरा काफ़ी फेवरेट टॉपिक है। मैं अगर अभी बुक का रेफरेंस नहीं भी लूँगी तो मैं काफ़ी सारे पॉइंट को मतलब मैंने इस सब्जेक्ट को ना बहुत शॉर्ट ट्रिक्स लगा लगा के पढ़ा था, मतलब क्योंकि I know कि मैं कभी भी किसी भी फर्दर प्रोजेक्ट में जाऊंगी तो वहाँ पे डेटाबेस इज़ मस्ट। अगर आप डेटाबेस को नहीं अच्छे से पढ़ोगे तो एसक्यूएल कमांड्स नहीं कर पाओगे और डेटाबेस का कॉन्सेप्ट नहीं पता होगा तो मतलब थोड़ा टफ है। आ, तो आ, अगर आप लोग को शॉर्ट ट्रिक वगैरह चाहिए हो तो आप पूछ सकते हो। चलो नेक्स्ट, इसमें क्या क्वेश्चन है, which SQL commands is use to remove a table from a database. कौन सा ऐसा एसक्यूएल कमांड है जो कि क्या करता है, which SQL command is use to remove a table from a database. हाँ, मतलब अगर डेटाबेस है ऑलरेडी, डेटाबेस और टेबल दोनों दो चीज़ें हैं, ठीक है। पहले तो डेटाबेस है, डेटाबेस में कई सारे टेबल हो सकते हैं, कई सारे टेबल हो सकते हैं डेटाबेस में। तो अगर आपको कोई स्पेसिफिक टेबल को रिमूव करना है, हटाना है, तो कौन सा कमांड को आप यूज़ करोगे, डिलीट, ड्रॉप, इरेज और रिमूव। ठीक है, आपके पास टेन सेकेंड्स, आंसर करिए। आइए देखते हैं एक्सप्लेनेशन। ड्रॉप, आपने पहले बहुत इजी लेवल, बीटेक लेवल पे भी पढ़ा होगा कि किसी टेबल को ही रिमूव करना है, मतलब टेबल के अंदर के डेटा को हम लोग को रिमूव नहीं करना है, ठीक है। हम लोग को क्या करना है, जैसे कि टेबल के अंदर के डेटा को डिलीट करना है तो delete row, delete column use करते हैं, लेकिन हम लोग को क्या करना है, पूरा टेबल को ही उड़ा देना है। तो जब आप डेटाबेस में जाओगे ना और आप बाय कमांड भी करना चाहोगे या फिर वहाँ पे एक सर्कल बना रहता है ड्रॉप का, ड्रॉप कर दोगे ना तो वो टेबल, पर्टिकुलर टेबल ड्रॉप हो जाता है। सो, अगर आपको बेसिक थ्योरी पता होगा तो आप जब प्रैक्टिकल करने जाओगे तो चीज़ें इजीली कर पाओगे। तो the drop command is use to remove a table, view और other database object from the database scheme, correct. Next है question number eight, in a relational database is super key is, super key क्या होता है?
A set of attribute that uniquely identifies a tuple, a candidate key that is not minimal, a key used to establish relationship between table, a key used for storing records in the table. Uh, काफ़ी सारे टाइप ऑफ की होते हैं। प्राइमरी की, फॉरेन की तो हमने पहले क्वेश्चन में देख लिया, अब सुपर की से क्वेश्चन आया है, ठीक है। A set of attributes that uniquely identifies a tuple, a candidate key that is not minimal. आइए देखते हैं। B, a candidate key that is not minimal. A super key is a set of attributes that can uniquely identify a tuple, but it may contain more attributes than necessary. A candidate key is a super key that cannot be further reduced without losing its uniqueness property. Correct? Now the next question is, in the context of indexing, what is the primary purpose of the B structure? B tree structure? मतलब इंडेक्स हम लोग पढ़ते हैं ना, इंडेक्स एक फाइल इंडेक्सिंग करके हमारा एक चैप्टर है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये पूछ रहे हैं कि बी ट्री में, बी ट्री में इसका क्या पर्पस होता है, what is the primary purpose of B tree structure? B tree structure का क्या पर्पस है? To ensure the consistency of the database, to improve query performance by reducing the number of input output operation, to eliminate duplicate values from a table, to define relationship between the tables. Then the next, uh, answer is B, to improve query performance by reducing the number of input output operation. I explanation समझते हैं। A B tree is a balanced tree structure commonly used in the database indexing to organize and efficiently access data. To it minimizes the number of input out output operation. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which SQL statement is used to add new rows in a table? किसी टेबल में आपको न्यू रो को ऐड करना है तो क्या करोगे, किसका यूज करोगे? अपेंड, ऐड, इंसर्ट, अटैच। चारों तो सिमिलर ही लग रहा है, कोई नहीं पढ़ा होगा ना तो कुछ भी, कुछ भी मार्क करके आएगा, है ना, और निगेटिव मार्किंग तो है ही, इसके लिए ऐसा ऑप्शन है। इंसर्ट हम लोग जानते हैं, insert, delete, normal, normal commands है ये डेटाबेस के। एसक्यूएल अगर आपने बेसिक थोड़ा भी पढ़ा होगा तो बहुत इजीली आंसर कर देंगे। अभी नेक्स्ट पार्ट लेके आऊंगी ना, इसका थोड़ा वास्ट लेके आऊंगी, मतलब पूरा टेबल वेबल डाल के लाऊंगी और आपको उसका क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। तो the insert statement is use to add new rows to the table in the relational table. Question number 11, which of the following is the key feature of the ACID properties in a relational database management system? Uh, key feature क्या है ACID properties का RDBMS में? तो इसका ऑप्शन है improved query performance, simplified data modeling, data redundancy, transaction integrity and consistency.
The answer is D, transaction consistency and integrity. The ACID property, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब पूछ देता है ये क्वेश्चन आपको, आप सेमेस्टर एग्जाम दिए होंगे, पूछा होगा ये क्वेश्चन। तो एसिड प्रॉपर्टी का फुल फॉर्म क्या है? Atomicity, consistency, isolation and durability. Ensures that database transactions are executed reliably and database remains in the consistent state. Which normal form, next question, which normal form allows only full functional dependency and eliminates transitive dependencies? कौन सा ऐसा नॉर्मल फॉर्म है? अभी इसका जस्ट एक क्वेश्चन हमने किया था ना जिसका आंसर थ्री एन एफ था। मैंने आपको बोला ना कि मतलब फाइव मिनट्स में आप अंडरस्टैंड कर पाओगे सबका, और इससे क्वेश्चन आना ही आना है। Normalization is very important question topic. मैं ऐसा बोल नहीं सकती हूँ कि एक्चुअली क्या इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें। एसक्यूएल कमांड भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कमांड्स जो है इंसर्ट डिलीट ये सब भी बहुत इंपॉर्टेंट कमांड्स है, ज्वाइन ऑपरेशन भी इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद मतलब इसमें पूरा बांट के क्वेश्चन आता है, मतलब एक टॉपिक से नहीं आपको बहुत सारा पूछेगा क्वेश्चन, सारे ही इंपॉर्टेंट है तो पूछेंगे पूछेंगे। तो इसमें पूछ रहा है कि फुल्ली फंक्शनल डिपेंडेंसी और एलिमिनेट्स ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी, डिपेंडेंसी ये किस नॉर्मल फॉर्म में होता है? Two N F, three N F, B C N F and fourth normal form. The answer is B C N F. B C N F allows only fully functional dependency. अगर फुल्ली फंक्शनल डिपेंडेंसी है तभी बी सी एन एफ अलाउ करेगा। और क्या करता है? Eliminates transitive dependency by ensuring that each non-prime attributes attribute not part of any candidate key is functionally dependent only on the candidate keys. Question number 13, in a relational database a view is. Relational database में view क्या है? A copy of a table with all the data duplicated, a physical storage structure for the data, a virtual table derived from one or more, more tables, a backup of the entire database. एक रिलेशनल डेटाबेस में व्यू क्या है? ठीक है, आप लोग आंसर करो, फिर आइए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। C, a virtual table derived from one or more tables. A view in a relational database is a virtual table that is based on the result of the select query. It doesn't store data itself but provides a way to present selected data from one or more tables. Next question is which SQL command is used to modify data in a database. आप देख रहे हो कितना इंपॉर्टेंट है। अभी तक इंसर्ट डिलीट ड्रॉप हमने देख लिया, अब हम क्या देख रहे हैं कि कौन सा ऐसा एसक्यूएल कमांड है जो मॉडिफाई डेटा को करने देता है in database. Insert, delete, update, alter. आइए update. The update command is used to modify existing data in database type by changing the value specific column in selected rows. याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। Question number 15, which database model allows entities to have attributes and relationship between entities and represented as links? Hierarchical model, network model, relational model और ER model.
ER model is the answer. In the ER model, entities are represented as rectangles, attributes and as oval. मतलब हम लोगों ने ये ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, और मॉडल हमने पढ़ा है ना कि रेक्टेंगल, ओवल में वीक एंटिटी, स्ट्रॉन्ग एंटिटी, ये सब कॉन्सेप्ट थे ना इसमें। तो ये बहुत इजी क्वेश्चन था, इसमें कुछ टफ नहीं था। और नेक्स्ट एक चीज़ है जो मैं आपको बोलना चाहूँगी, ये तो सीरीज़ ख़त्म हो गया, फिफ्टीन क्वेश्चंस का ही सेट था स्टूडेंट्स इस बार। और मतलब मेरे को उतना टाइम नहीं मिला कि मैं ज़्यादा क्वेश्चंस दे पाऊँ। मुझे लगा कि दस पंद्रह दस पंद्रह करके अगर टाइम कम है तो भी मैं देती जाऊँ तो आपका कुछ प्रैक्टिस होता जाएगा। फिर मैं सीरीज़ निकालती हूँ कल परसों में नेक्स्ट। और एक चीज़ है जो मुझे आप लोगों से बात करनी है। अ, पहले तो मैं आप लोग को बहुत थैंक यू बोलूँगी, क्योंकि मतलब जैसा जैसा मैसेज आता है ना कमेंट्स में, अप्रिशिएशन मैसेज, मतलब बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है कि मतलब प्रॉपर मैम बोलकर और फिर आप लोग बोलते हो कि लाइक थैंक्स फॉर दिस। मतलब कुछ लोगों ने कमेंट किया है, उनको मैं पर्सनली बोलना चाहूँगी कि आपने काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट, मतलब मुझे मोटिवेट किया है और उसके लिए थैंक यू सो मच। और आप वीडियो में बने रहिए और कुछ भी रिक्वायरमेंट हो, कुछ भी नीड हो किसी भी सब्जेक्ट का, तो प्लीज़ आप टच में रहिए, मुझे मेल कीजिए, मैसेज कीजिए, मैं हूँ आप लोगों के लिए अवेलेबल। और thank you so much for motivating me. शायद आपका मोटिवेशन ही है जो मैं आफ्टर जॉब वर्क भी uh, मेरे अंदर एक माइंड सेट होता है कि नहीं, इन लोग अभी डिपेंडेंट है, like they are like you all are wanting कि मैं आपको दूँ वीडियोस बना के ऑन टाइम। तो एक ये मोटिवेशन मुझे मतलब काम करने को प्रेरित करता है। मैं थकी भी रहती हूँ तो रेस्ट करके फिर मैं उठती हूँ और फिर वीडियो बनाना, क्वेश्चन सेट को समझना कि किस टाइप के क्वेश्चंस को डालना है जो आप लोग के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट होगा, और उसको एडिट करना, फिर रिकॉर्ड करना एंड देन फिर तो then it is time consuming. So I hope ये मैं बता इसलिए रही हूँ कि थोड़ा बहुत भी डिले होना तो प्लीज़ पेशेंस रखिए। Uh, बहुत अर्जेंट कुछ इन्फॉर्मेशन हो जो आपको चाहिए हो तो आप ज़रूर मतलब अर्जेंट अर्जेंट में चाहिए हो तो अर्जेंट फ्लैग लिख करके भी आप डाल सकते हो। मैं वो एज सुन एज पॉसिबल सबसे पहले उसी वीडियो को कवर करूँगी। मतलब आपको इन्फॉर्मेशन लेने से मतलब है तो मैं आपको शॉर्ट वीडियो में इन्फॉर्मेशन दे दूँगी, ऐसा अगर मतलब ज़्यादा स्टूडेंट का क्वेरी सेम क्वेश्चन पे होगा तो ठीक है। और thank you, thank you so much and bye and good night, take care.